हमारा एक सवाल है कि क्या भारत के राजनेता ऐसे नहीं हो सकते कि वो देश की कमियों के साथ साथ हमारे देश में हो रहे अच्छे कामों की भी तारीफ कर सके जब Democracy Index, Human Rights Index, Freedom Index, Hunger Index, Happiness Index या Media Index इन सब रिपोर्ट्स में भारत की आलोचना की जाती है और कहा जाता है कि भारत की रैंकिंग लगातार नीचे गिर रही है भारत को पाकिस्तान, नेपाल, बंगला देश और अफगानिस्तान जैसे देशों से भी कई सर्वेज में और कई रिपोर्ट्स में पीछे दिखाये जाता है तब हमारे देश के विपक्षी नेता तालियां बजाते हैं, इन रिपोर्ट्स पर बड़े खुश होते हैं, इन पर खूब राजनीती की जाती है और हमारे देश के विपक्षी नेता लगातार सोशल मीडिया पर उन रिपोर्ट्स को शेर करते हैं कि देखिये भारत की हालत कितनी खराब हो चुकी है और उसे सेलिबरेट करते हैं और कहते हैं कि हमारी सरकार कुछ काम नहीं कर रही है और पूरे देश में ऐसी रिपोर्ट्स का परचार करते हैं लेकिन जब कोई अच्छी रिपोर्ट आती है जिसमें हमारे देश को एक सुपर पावर की तरह बताया जाता है तो विपक्षी नेता बिल्कुल चुप चाप बैट जाते हैं इसलिए हमारे देश का विपक्ष तो आपको नहीं बताएगा कि कुछ अच्छा हुआ है लेकिन हम आपको जरूर बताएंगे क्या आपको पता है कि इसी हफ़ते एशिया पावर इंडेक्स की एक नई रिपोर्ट आई है जिसमें अमेरिका और चीन के बाद भारत को हिंद और प्रशान्त महासागर के क्षेतर में तीसरा सबसे शक्तिशाली देश मना गया है और इस मामले में भारत ने जापान और रश्या जैसे देशों को भी पीछे छोड़ दिया है यानि हम उनसे भी बड़ी ताकत बनकर उभरे हैं इस क्षेतर में ये रिपोर्ट आस्ट्रेलिया के एक मशूर थिंक टैंक लोवी इंस्ट्यूट ने जारी की है जिसमें 81.7 पॉइंट्स के साथ अमेरिका दुनिया की सबसे बड़ी सुपर पावर है चीन 72.7 पॉइंट्स के साथ दुनिया की दूसरी सबसे बड़ी सुपर पावर है इसके बाद इसमें कुल 16 देशों को मिडल पावर की श्रेणी में रखा गया है यानि बीच में जो मिडल पावर हैं जो सुपर पावर नहीं बने हैं लेकिन अभी बीच में हैं और मिडल पावर में हैं ऐसे 16 देश बताए गए हैं जिन में भारत 49.1 पॉइंट्स के साथ जापान, औस्ट्रेलिया, रश्या, साउथ कोरिया, सिंगापर, न्यूजिलेंड और पाकिस्तान को तो छोड़ी दीजिए इन सभी देशों से कहीं आगे हैं और पहली बार ऐसा हुआ है जब भारत एशिया पावर इंडेक्स में अमेरिका और चीन के बाद सबसे ज्यादा स्कोर के साथ पीसरे स्थान पर है ये स्कोर आठ पैमानों पर दिया जाता है जिनमें देश की आर्थिक शम्ता, देश के आर्थिक संबंद, देश की सैन्ने ताकत, राजनाइक प्रभाव, भविश्य के संसाधन और उस देश की यानि मुश्किल समय में अपने प्रतिदुंदी को मूँ तोड़ पलटवार देने करने की शक्ति का आकलन किया गया, यानि अगर उस देश पर हमला हो जाए, तो वो देश उस हमलावर के प्रति उसे कितना करारा जवाब दे सकता है ये ख्रमता, और इनमें जादातर मामलों में इस बार भारत को बहुत अच्छे नंबर मिले हैं, बहुत अच्छे पॉइंट्स की वृद्धी हुई है, और ये पॉइंट्स भारत की सोफ्ट पावर से भी बढ़े हैं, इस रिपोर्ट में सोफ्ट पावर क्या बताई गई है, भारत की सोफ्ट पावर है योग, भारत की सोफ्ट पावर है बॉलिवुड और भारत के प्रवासी भारती है, जिस तरीके से उनका जो influence है, उनकी जो ताकत है वो बढ़ी है, उसके कारण भी भारत का score इस index में बढ़ गया है। आज अमेरिका, चीन, जर्मनी और जापान के बाद भारत दुनिया की पांचवी सबसे बड़ी अर्थविवस्ता है। इस मामले में हम रश्या और बिटन को बहुत पहले ही पीछे चोड़ चुके हैं। इसी तरह अमेरिका, रश्या और चीन के बाद भारत के पास दुनिया की चौती सबसे शक्तिशाली सेना है। और भारत के पास इस समय दुनिया की सबसे बड़ी युवा शक्ति है। और भारत दुनिया का शायद इकलोता ऐसा देश है, जिसका राजनाएक प्रभाव यानि हमारे देश के प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी आज अमेरिका से भी वैसे ही बात कर सकते हैं जैसे युकरेन से बात करते हैं। इसरेल में भी जाते हैं और फिलिस्तीन में भी जाते हैं और इस समय भारत की बात पूरी दुनिया मानती है जो दो देश कटर दुश्मन है आपस में कभी बात तक नहीं करते लेकिन वो दोनों देश भारत से जरूर बात करते हैं और यही कारण है कि एशिया पावर इंडेक् लेकिन हमारे देश के विपक्षी नेता इस इंडेक्स में भारत की मजबूत स्थिती की कोई बात नहीं कर रहे है। सन्नाटा चाया हुआ है। और इसी से आप समझ सकते हैं कि हमारे देश की राजियती अब शायद देश से भी बड़ी हो गई है। हाला कि इस रिपोर्ट में कुछ चुनोतियों का भी जिकर किया गया है। वो भी आपको पता होनी चाहिए क्योंकि आपको ये पता चलेगा कि भारत के सामने क्या चुनोतियां हैं और वो चुनोतियां आपकी भी हैं। इसमें लिखा है कि भारत में बढ़ती आर्थिक असमानता यानि गरीब और अमीर के बीच बढ़ती खाई, गामों में संसाधनों की कमी, शिक्षा और स्वास्ते के शेतर में अच्छा इंफ्रसक्चर न होना, भारत के सुपर पावर बनने के दिशा में अब एक बड़ी चु आर्थिया है